हेलो एवरीवन, मैं रोहित उत्तम एकेडमी प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। लेकर आया हूँ फिर एक न्यू रीजनिंग का टॉपिक। टॉपिक का नाम है डायरेक्शन एंड डिस्टेंस, दिशा एवं दूरी। हर एग्जाम्स में, चाहे वो एसएससी का एग्जाम्स हो, रेलवे का एग्जाम्स हो या एचएससी का, हरियाणा का कोई भी एग्जाम्स हो, उनमें ये इस टॉपिक से रिगार्डिंग आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाएँगे। और बहुत ईजी है, अगर आपको थोड़ी बहुत बातें इस टॉपिक के बारे में पता है तो आप बहुत ईजी में वे में इस क्वेश्चन को हैंडल कर सकते हो। एक एक चीज बताऊँगा पूरे इस टॉपिक के बारे में, पूरी वीडियो को लास्ट तक देखने, स्किप मत करिएगा वीडियो को और पूरे लास्ट तक देखिएगा तो आप इस क्वेश्चन को, इस टॉपिक से अगर कोई क्वेश्चन आता है तो आप इजी वे में बहुत आसान, आसानी से क्वेश्चन को कर सकते हो। बताऊँगा मैं एक एक चीज। वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और स्टार्ट करते हैं अपनी जर्नी को। डायरेक्शन एंड डिस्टेंस, दिशा एवं दूरी, इसमें क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज सब कुछ मैं बताऊँगा। आपको पता है कि डायरेक्शन, डायरेक्शन की जहां बात आती है तो बच्चे, डायरेक्शन की जहां बात आती है तो वहां आप देखिए, सबको पता है कि चार दिशा जो मेन डायरेक्शन होती है वो फोर होती है। फोर कौन कौन सी होती है सबको पता है, फिर भी मैं आपको बताता हूं। नॉर्थ, ये नॉर्थ होगी, ये अपनी दक्षिण दिशा जिसे बोलते हैं साउथ, और ये होगी अपनी ईस्ट जिसे बोलते हैं हम पूर्व, और ये होगी वेस्ट। फोर जो फोर दिशा है ये मेन दिशा है, और इन्हीं के बीच में जो दिशा होती है जैसे इन्हें बोलते हैं सबऑर्डिनेट। क्या? सबऑर्डिनेट दिशा, ये इनकी सबऑर्डिनेट है, इनके बीच में जो दिशाएँ होती हैं वो होती है सबऑर्डिनेट दिशा। ये जो पूरा एंगल आपको दिखने दिख रहा है, जिस इस एंगल में पूरा जो एंगल है, ये जो एक सर्कल है, ये पूरा कितने का, 360 डिग्री का। अपने आप में कोई भी जो एंगल होता है वो कंप्लीट एंगल 360 डिग्री का होता है, समझे बच्चे। तो जो एक होता है, ये जो 90 90 के चार पोर्शन हो गए, 90 90 के कोई भी अपने आप में चार पोर्शन हो गए, समझे बच्चे। इसमें क्वेश्चन पूछेंगे, इतना डिग्री क्लॉकवाइज हो गया, इतना डिग्री एंटी क्लॉकवाइज आपको रोटेट किया जाता है, तो आपका फेस किस दिशा में है, इस टाइप के क्वेश्चन आपसे पुटअप किए जाते हैं। तो आपको थोड़ा बहुत भी दिशा के बारे में ज्ञान है, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज के बारे में पता है और एंगल्स के बारे में पता है, तो बाहर आपका क्वेश्चन रुकेगा नहीं सर। हाफ एंगल जो हाफ मैंने सबऑर्डिनेट हो गए, ये जो अपनी सबऑर्डिनेट दिशा है ये 45 45 में डिवाइड होती है, 45 एंगल 45 एंगल के बीच में डिवाइड होती है। कोई भी एक 90 डिग्री का एक कॉर्नर होता है, एक पोर्शन होता है, उसमें से अगर अपना हाफ डिवाइड कर देते हैं तो 45 45 का एंगल बच जाता है। तो ये जो नॉर्थ और ईस्ट के बीच में, तो ये कौन सी होगी सबऑर्डिनेट, नॉर्थ ईस्ट होगी, उत्तर पूर्व जिसे बोलते हैं। ये हो गई अपनी दक्षिण पूर्व। क्यों दक्षिण पूर्व क्यों? क्योंकि ये साउथ और ईस्ट के बीच में है, साउथ दक्षिण और पूर्व के बीच में, तो दक्षिण पूर्व होगी।
पूरा एक, पूरी एक हाफ पोर्शन कितने का हो गया, 180 का पोर्शन हो गया, 180 ये हो गया, 180 ये हो गया, तो 360 का पूरा एक कंप्लीट हो गया अपनी डिग्री, अपनी एक साइकिल 360 की कंप्लीट हो चुकी है। 45 का एक कोई भी हाफ पोर्शन होता है, 90 का कंप्लीट एक पोर्शन हो गया, एक जो क्वार्टर बोलते हैं वो 90 डिग्री का क्वार्टर होता है, और ये हो गया सेमी क्वार्टर, इसे बोलेंगे हम सेमी क्वार्टर। सेमी क्वार्टर कौन से होते हैं, जो सबऑर्डिनेट दिशा जिसको कट करती है, एक क्वार्टर को सबऑर्डिनेट दिशा के द्वारा जो कट किया जाता है उसे बोलते हैं सेमी क्वार्टर। 45 डिग्री का एक सेमी क्वार्टर होता है। और अगर हम घड़ी की दिशा में चलते हैं बच्चे, क्या घड़ी की दिशा में चलते हैं, तो वो कौन सी होगी, उसे बोलेंगे हम क्लॉकवाइज। क्लॉकवाइज मतलब कि घड़ी की दिशा में, ठीक है। क्लॉकवाइज कौन सी होगी, घड़ी ऐसी तो चलती है बच्चे, तो इस दिशा में ये हो गया अपना क्या, क्लॉकवाइज। और एंटी क्लॉकवाइज मतलब कि जो घड़ी के विपरीत दिशा में चलते हैं, घड़ी की विपरीत दिशा कौन सी होगी, घड़ी तो ऐसे चल रही तो अपन ऐसे चलेंगे, समझे बच्चे। घड़ी की विपरीत दिशा में क्या हो गया, एंटी क्लॉकवाइज। किस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, एक सर राइट लेफ्ट का जरूर ध्यान रखना, देखते हैं राइट लेफ्ट का कैसा क्या है। राइट लेफ्ट में भी बहुत मुश्किलें होती हैं समझने में। देखो एक चीज बताऊंगा सर, याद रखना उसमें, अपन नॉर्थ, अपना फेस है नॉर्थ दिशा में, अपना फेस है नॉर्थ साइड में, अपन नॉर्थ साइड में मेरा फेस है, मेरा क्या है नॉर्थ साइड में फेस है, मेरा राइट, जो मेरा राइट है वो मेरा ये दाया और ये मेरा बाया। तो सर मैं देखता हूं, देखना ये मेरा क्या है राइट, आपको अपोजिट दिखेगा सर, पर ये मेरा क्या है लेफ्ट, ये मेरा राइट है क्योंकि मैं, मेरा फेस किस तरफ है, मेरा फेस है नॉर्थ साइड में, और मेरा ये राइट हो गया, ये मेरा लेफ्ट हो गया, ठीक है। अब मेरा फेस है साउथ दक्षिण दिशा में, अब मेरा फेस है साउथ दक्षिण दिशा में, मेरा फेस है अब साउथ दक्षिण दिशा में। अगर मेरा दक्षिण दिशा में फेस है, अगर मेरा दक्षिण दिशा में, तो इसका अपोजिट हो गया क्या बच्चे, इसका अपोजिट हो गया, ये मेरा राइट हो जाएगा और ये मेरा लेफ्ट हो जाएगा। दक्षिण दिशा में इसका अपोजिट हो जाएगा, ये मेरा राइट हो जाएगा और ये मेरा लेफ्ट हो जाएगा, ठीक है बच्चे। अब मेरा फेस है ईस्ट दिशा में, ईस्ट दिशा में, तो मेरा राइट ये हो गया और मेरा लेफ्ट ये हो गया, समझ आ रहा है बच्चा। ईस्ट दिशा, ईस्ट दिशा मीन्स पूर्व दिशा में, पूर्व दिशा में अगर मेरा फेस है तो मेरा राइट साइड ये हो गया, मेरा लेफ्ट साइड ये हो गया, ठीक है। एक चीज देखने को मिलेगी बच्चे, अब मैं एक चीज बताऊंगा आपको, ये चीज देखने के बाद फिर आपको दिक्कत नहीं होगी। अगर मेरा फेस ईस्ट दिशा में है, ईस्ट, मेरा फेस अगर वेस्ट दिशा में, ईस्ट तो ये अपनी होगी, अगर मेरा फेस वेस्ट दिशा में है, वेस्ट दिशा में है तो मेरा राइट कौन सा हो गया, मेरा राइट ये हो गया और मेरा लेफ्ट ये हो गया।
अब एक चीज नोट कर लेना बच्चे, एक चीज बताऊंगा, अगर आप जब भी, अगर आपका फेस जब भी क्या क्लॉकवाइज आप चल रहे हो, अगर आप क्लॉकवाइज चल रहे हो तो जो आपका क्या, आपका जो भी फेस होगा, राइट साइड जो होगी वो आपकी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में होगी। क्लॉकवाइज डायरेक्शन में आपका जो फेस होगा वो ओनली राइट, हमेशा राइट साइड होगा। फॉर एग्जांपल देखो, मेरा फेस नॉर्थ साइड में था तो मेरा राइट साइड कौन सा है, क्लॉकवाइज यही तो है, ये क्लॉकवाइज राइट आ गया। मेरा फेस था किस तरफ, साउथ की तरफ था, फिर फेस साउथ की तरफ फेस था मेरा, तो मेरा राइट कहाँ पे था, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में तो था। ऐसे क्लॉकवाइज रोटेट कर दो, क्लॉकवाइज हो गया ना, तो मेरा राइट तो ये रहा क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। मेरा फेस ईस्ट की तरफ था, क्लॉकवाइज यही तो है, राइट ये आ गया, ये आ गया क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। मेरा फेस वेस्ट की तरफ था, वेस्ट यही तो है, फेस कौन सा, राइट कहाँ पे आ गया, फेस ये आ गया क्लॉकवाइज। तो एक क्लॉकवाइज पूरा सर्कल हो गया ना क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, ये हो गया बच्चे, ये हो गया, ये अपना नॉर्थ हो गया, ये साउथ हो गया, ये अपना ईस्ट हो गया, ये वेस्ट हो गया। तो इनका राइट कौन सा होया, क्लॉकवाइज डायरेक्शन, इसका राइट ये हो जाएगा, ईस्ट का राइट ये हो जाएगा, साउथ का राइट ये हो जाएगा और वेस्ट का राइट ये हो जाएगा। यही तो अपन ने किया बच्चे। अब तो इसका अपोजिट जस्ट क्या, एंटी क्लॉकवाइज में अपना इसका जस्ट अपोजिट हो जाएगा। अब अपन क्वेश्चन करेंगे तो बहुत आपको समझ में आ जाएगा। ये तो थ्योरी थी, नेक्स्ट चलते हैं। ये कुछ बातें हैं, some things to keep in mind, कुछ बातें जो आपको ध्यान रखने योग्य बातें हैं। क्या दिशा बताएगी सर, नॉर्थ, नॉर्थ क्या आपको सबको पता है, नॉर्थ उत्तर होता है, साउथ दक्षिण होती है, दक्षिणी दिशा, ईस्ट पूर्व, पूर्व होगी, वेस्ट, वेस्ट पश्चिम, पश्चिम बंगाल से याद कर लो, वेस्ट, वेस्ट बंगाल पश्चिम बंगाल याद रह जाएगा आपको, वेस्ट बंगाल पश्चिम बंगाल, साउथ अफ्रीका दक्षिण अफ्रीका, इन दोनों में डाउट रहेगा क्योंकि इसके तो अपोजिट हो गए, north south east west, west means पश्चिम, पश्चिम मीन्स वेस्ट बंगाल पश्चिम बंगाल, समझ में आ गया आपको। तो वेस्ट का पश्चिम से रिलेशन हो गया, साउथ का दक्षिण से, साउथ अफ्रीका दक्षिण अफ्रीका, साउथ कोरिया सबको पता ही होगा, समझे बच्चे। तो डायरेक्शन आपको पता चल ही गई। ये बहुत ईजी होते हैं, आपको ईजी वे में आप क्वेश्चन कर सकते हो, ठीक है बच्चे। ये था राइट, अगर राइट कोई बोले तो हिंदी में राइट का होता है बाएं, बाया, बाया, राइट मीन्स बाया, लेफ्ट, लेफ्ट मीन्स दाएं, दाएं। ये याद रखने बात है कि वो बोलेंगे लेफ्ट आपके बाएं मुड़ जाओ, दाएं मुड़ जाओ, तो आप इनको थोड़ा देखना। फॉरवर्ड होता है हमेशा सीधा चलना, रिवर्स होता उल्टा, बैक साइड आना है। सनराइज और सनसेट, सूर्योदय और सूर्यास्त, सनराइजेज क्या बच्चे, सनराइजेज फ्रॉम ईस्ट एंड, और सनसेट कहाँ पे होता है, वेस्ट, पश्चिम में, पूर्व में निकलता है और पश्चिम में सन छिपता है, पूर्व की दिशा में निकलता है और पश्चिम में छिपता है। ठीक है बच्चे, अब नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। ये कोई भी एंगल है, एंगल अपन ने अभी बात की है, कोई भी एक साइकिल है अपने आप में 360 की कंप्लीट साइकिल होती है। क्या बच्चे, 360 की कंप्लीट साइकिल होती है। ये 90 90 के क्वार्टर होते हैं, 90 हो गया, 180 हो गया, 270 हो गया, ये अपने आप में 360 हो गया। ठीक है बच्चे, ये कोई भी कंप्लीट साइकिल होगी। हाफ जो सेमी क्या, हाफ जो सबऑर्डिनेट ये क्या दिशा है, आप किसी भी क्वार्टर को कट करेगी, किस चीज में करेगी, 45 क्यों? क्योंकि 45 ये रिमेन हो गया, एक क्वार्टर 90 का तो होता है, 45 ये डायरेक्शन होगी, 90 में कंप्लीट होगी, ये कंप्लीट क्वार्टर है, ये सबऑर्डिनेट दिशा गई इसकी। सबऑर्डिनेट दिशा कौन सी वाली दिशा है, अगर ये नॉर्थ है, ये वाली ईस्ट है, तो ये कौन सी होगी, नॉर्थ ईस्ट होगी। समझे बच्चे, ये क्या होगी, नॉर्थ ईस्ट होगी। ये 135 का ये, ये 90 डिग्री का हो गया, तो इसके बीच में ये 45 की डायरेक्शन गई, ये 135 हो गया। कंप्लीट करोगे तो ये 180 हो गया, ये कंप्लीट करोगे तो बच्चे 180 हो गया। बस बहुत ईजी है, आप समझ जाओगे इजीली। ये two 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 five, दो सौ पच्चीस की बात होगी तो 180, 180 में हाफ और कर दो सबऑर्डिनेट, तो ये 225 हो गया, ये वाला ये कंप्लीट 270 होता है, 45 यार रिमेन रह गया। तो आप बहुत ईजी वे से क्वेश्चन को कर सकते हैं। क्वेश्चन देखते हैं अब क्या आ रहा है नेट क्वेश्चन पे आगे बच्चों, देखो अब फोकस करना क्वेश्चन पे, कोई भी डाउट नहीं आएगा आपको, बिल्कुल इजी वे में क्वेश्चन बताता हूं आपको। शोभा का मुख पूर्व दिशा की ओर था। क्या बोल रहा है बच्चा ये कि शोभा जो एक लड़की है उसका मुख पूर्व दिशा की ओर था। मेरी तो पूर्व ये है, आप अपनी देखो अब आप किस दिशा में बैठ के क्वेश्चन को देख रहे हो। मेरी दिशा थी ये पूर्व, पूर्व की ओर उसका मुख था, ये मुख है उसका, तो उसका राइट कौन सा होगा, पूर्व वाली का मुख ये राइट ये हो गया और लेफ्ट ये हो गया। अब चलते हैं, शोभा का मुख पूर्व दिशा की ओर था, वह 20 मीटर चलती है। देखना बच्चे, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, पूर्व ये हो गया बच्चे, पूर्व की दिशा उसका मुख था। मैंने क्या बोला है, पूर्व की दिशा, और वह बी, वह 20 मीटर चलती है, पूर्व की दिशा है बच्चे, 20 मीटर चली वो। अब ये चलो यहां से स्टार्ट हो गए, पूर्व की ओर उसका मुंह था, 20 मीटर चलती है, 20 मीटर लिख दो, ठीक है। आगे पढ़ो, वह 20 मीटर चलती है, बाई और मुड़ने के बाद वह 15 मीटर चलती है। बाया, बाया मीन्स लेफ्ट, अभी बताया मैंने बच्चे, इस तरफ मुंह था मेरा, लेफ्ट कौन सा ये हो गया, तो कौन सी कितनी देर चलती है, वो चलती है बच्चे 15 मीटर, 15 मीटर, 15 मीटर चलती है। फिर दाई और मुड़ने के बाद वह 25 मीटर चलती है दाई। अब सर उसका फेस नॉर्थ की दिशा है और नॉर्थ की दिशा की तरफ वह कितनी मीटर चलती है, 25 मीटर चलती है। किस तरफ, दाई और मुड़ने के बाद। उसका दाया कौन सा हो गया, राइट, दाया मीन्स राइट, 25 मीटर हो गया। चलो बच्चे 25 मीटर, 25 मीटर चलती है। अंत में वह दाई और मुड़ती है और 15 मीटर चलती है। अब उसका फेस किस तरफ है, अब उसका फेस है पूर्व दिशा की ओर, उसका राइट कौन सा होगा, उसका राइट यही तो है बच्चा, और उसका राइट ये हुआ तो कितनी मीटर चलती है वो, 15 मीटर, फिर 15 मीटर चलती है।
पंद्रह मीटर चलती है। किसी को समझ में नहीं आया तो फिर रिपीट कर दूँगा मैं। वह अपने प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूरी पर है? बच्चे जब भी प्रारंभिक बिंदु की बात आ जाए तो आपको इसमें शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालना है। क्या निकालना है इसमें? शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालना है कि आपको लॉन्ग नहीं चलना कि कितना आउट चली है और फिर सारा काउंट करके ऐड करके बता दो, वो भी ऑप्शन में पाएगा, पर वो नहीं चला। आपको शॉर्टेस्ट दिखाना कि कम से कम कितनी दूरी आप मेजर करके उनको बता सकते हो कि हम प्रारंभिक बिंदु से और फाइनल डेस्टिनेशन में हमारा ये शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है। चलो देखते हैं बच्चे। अब ये मत करना कि 20 ये हो गया, 15 ये, 25 ये, 15 ये, ऐड कर दो सबको। लो सर 30 20 50 और 25, 30 20 50 और 25, लो सर मेरा तो ये आंसर आ गया। ऐसा नहीं बच्चे, देखो 20 मीटर तो ये शॉर्टेस्ट डिस्टेंस यही तो हुआ, यही तो हुआ शॉर्टेस्ट डिस्टेंस। और ये क्या था, ये 25 मीटर था, ऊपर अपने चला क्या 25 मीटर यही तो चला, और ये 25 लिख दो तो सर 25 और 20 कितना हो गया 45, 45 ऑप्शन में है क्या, बिल्कुल है। So D is your right answer. समझ में आया बच्चे? आप डायरेक्शन के अकॉर्डिंग घूमते चलिएगा तो और शॉर्टेस्ट डिस्टेंस लास्ट में पुटअप कर दोगे तो आपका इजी वे में आंसर निकल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं और समझ में आएगा आपको सही से। एक दिन, देखो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा ये माइंड वाला क्वेश्चन है, क्या आपका आईक्यू होना चाहिए। देखो एक दिन सुबह सूर्योदय के बाद गोपाल एक पोल की तरफ मुख करके खड़ा था। ठीक है बच्चे, एक दिन सूर्य उदय होने के बाद, देखो टॉपिक को समझना बच्चे, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट। देखो एक दिन सुबह सूर्योदय के बाद गोपाल एक पोल की तरफ मुख करके खड़ा था। गोपाल का मुख सूर्योदय होने के बाद, सूर्योदय हो गया, ईस्ट से होगा सूर्योदय, और एक बात याद रखना, जो परछाई बनती है वो अपोजिट बनती है, हमेशा फेस के अपोजिट साइड में परछाई बनेगी। ठीक है, क्या बोला उसने, गोपाल एक पोल की तरफ मुंह करके खड़ा था, पोल की छाया उसके ठीक दाई ओर थी, पोल की छाया उसके ठीक दाई ओर थी। चलो ठीक है, पोल की छाया ठीक उसके दाई ओर थी, दाई ओर थी मतलब कि पोल की छाया उसके ठीक दाई ओर थी, दाई साइड में। अब अपने को नहीं पता कि उसका फेस किस डायरेक्शन में है, अपने को नहीं पता कि किस तरफ उसका फेस था, है, और पोल की जो छाया थी वो किस तरफ थी, दाई ओर थी। अपन मान लेते हैं कि उसका फेस किस तरफ था बच्चे, ईस्ट दिशा में था, और पोल की छाया उसके दाएँ हैंड में थी। अगर उसका फेस ही सूर्य तरफ की था, साइड था, और उसकी छाया दाई ओर थी, मतलब कि दाई ओर किसमें, साउथ साइड उसकी क्या छाया पड़ रही थी, साउथ साइड उसकी छाया थी, इस तरफ उसका फेस था, मान लेते हैं जस्ट इमेजिन, इस तरफ उसका फेस था और उसकी जो छाया थी वो उसके दाई साइड थी। ठीक है बच्चे, दाई साइड इसकी छाया पर थी। दाई, गोपाल का मुख किस दिशा में था, अब ये बताना बच्चे कि गोपाल का जो मुख था वो किस दिशा में था सूर्योदय के बाद।
साउथ साइड मेरा फेस है तो मेरा दाई, दाया साइड कौन सा होगा? वेस्ट होगा, ये मेरा ईस्ट होगा। तो अब देखो इसकी सूर्य इस तरफ़ इसका फेस था बच्चे, नॉर्थ साइड की तरफ़ इसका मान लेते हैं कि इसका जो फेस था, इसका फेस था पूर्व की ओर था और पूर्व से ही सूरज आया है, सामने से सूरज आया तो अपने पीछे की तरफ़ वो डायरेक्शन बनेगी, पीछे की तरफ़ डायरेक्शन बनेगी। और राइट साइड में क्या बच्चे, राइट साइड में उसकी क्या बन रही है, छाया बन रही है। फेस मेरा राइट साइड कौन सा होगा, अगर मेरा फेस ईस्ट की तरफ़ है तो मेरा राइट साइड कौन सा होगा, साउथ की साइड, साउथ की साइड बच्चे, साउथ की साइड। तो मेरा क्या बोल रहा है कि उसके ठीक दाई ओर थी। गोपाल का मुख किस दिशा में था, गोपाल का मुख किस दिशा में था, ईस्ट। देखो बच्चे इसको सही से देखो इधर, समझ में आ गया बच्चे? देखो क्या बोल रहा है, सिंपल सा क्वेश्चन है कि एक दिन सुबह सूर्योदय के बाद गोपाल एक पोल की तरफ़ मुख करके खड़ा था। गोपाल एक पोल की तरफ़ मुख करके खड़ा था, अपने को नहीं पता उसकी डायरेक्शन किस तरफ़ है। अब देखो पोल की छाया ठीक उसके दाई ओर थी। सूरज कहाँ से उगता है, ईस्ट से, ईस्ट से, और जो डायरेक्शन होती है वो अपोजिट साइड में आएगी, तो ईस्ट का अपोजिट क्या होगा, वेस्ट में, वेस्ट की तरफ़ उसकी छाया थी। क्या बच्चे, वेस्ट की तरफ़ उसकी छाया आ रही थी और जो छाया थी वो उसकी डायरेक्शन क्या राइट साइड में पड़ रही थी, वेस्ट की तरफ़ उसकी छाया आएगी, छाया बनेगी, और जो उसकी छाया बन रही थी वो उसकी राइट साइड में बन रही थी, राइट साइड में बन रही थी, तो उसका मुख किस तरफ़ था, उसका मुख साउथ साइड में तो होगा बच्चे, क्या बच्चे, साउथ साइड में तो होगा, साउथ मीन दक्षिण, क्यों दक्षिण में क्यों होगा, इसका राइट साइड क्या हुआ, साउथ मेरा पूर्व की दिशा आ रहा है और राइट साइड मेरा क्या हुआ, राइट साइड मेरी छाया बन रही है, तो मेरा मुख साउथ की तरफ़ होगा ना, साउथ की तरफ़ क्यों होगा, मेरा राइट साइड क्या हुआ, ईस्ट, ईस्ट में तो छाया बनेगी, क्या हुआ, वेस्ट, वेस्ट में तो मेरी छाया बनेगी, वेस्ट में छाया क्यों बनेगी, क्योंकि ईस्ट से सूरज निकल रहा है और वेस्ट में मेरी छाया बन रही है, और वेस्ट मेरा राइट कब कहां आएगा, कहां आएगा, जब मेरा फेस कहां पे, साउथ में होगा, मेरा साउथ में फेस है तो मेरा राइट कहां पे होगा, ये मेरा वेस्ट यही तो होगा, और वेस्ट पे ही तो छाया बनेगी। आ गया बच्चा समझ में आ गया? कोई डाउट रहे तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना बच्चे। जतिन अपने घर से निकलकर 12 किलोमीटर उत्तर की ओर चलता है। ठीक है बच्चे, चलो चलाते हैं इसको। अपने घर से निकला और 12 किलोमीटर उत्तर की तरफ चलता है, उत्तर की ओर चलता है, वह दाई ओर मुड़ता है, दाई ओर मुड़ता, चलो इसको दाई ओर घुमा देते बच्चे, मुड़ता है और 12 किलोमीटर चलता है, 12 किलोमीटर चला दिया बच्चे, चलता है, वह पुनः दाई ओर मुड़ता है, वह फिर से दाई ओर मुड़ गया और 12 किलोमीटर चला, चलो ठीक है 12 किलोमीटर चला दिया इसको, चलता है और फिर बाई ओर मुड़कर 5 किलोमीटर चढ़ता है। चलो अब इसका बाया देखो, इसका बाया कौन सा हुआ, इसका बाया यही तो हुआ, और 5 किलोमीटर चलता है, ठीक है।
और फिर बाई और मुड़कर पाँच किलोमीटर वह अपने घर से कितनी दूरी पर है और किस दिशा में है? ठीक है बच्चे, ये कितनी डिस्टेंस हुई? ये बारह ही तो होगी, ऊपर वाली बारह थी सेम ही तो है, बारह पाँच ये होगी, बारह और पाँच सत्रह किलोमीटर। और डायरेक्शन कौन सी है? ये वाली डायरेक्शन कौन सी है बच्चे? ये वाली डायरेक्शन ईस्ट ही तो है, पूर्व तो है, तो सत्रह किलोमीटर पूर्व ऑप्शन में है, बिल्कुल है, तो C is your right answer. ठीक है, समझ में आया? ठीक है, दीपक पूर्व की ओर सीधे चलना प्रारंभ करता है। दीपक पूर्व की ओर चला दिया, पूर्व की ओर चला दिया अपने को, ये अपनी डायरेक्शन है, ये अपनी डायरेक्शन है, पूर्व की ओर चलो, ठीक है, चला दिया। कहाँ? पूर्व की ओर सीधे चलना प्रारंभ करता है। पचहत्तर मीटर चलने के बाद वह बाई ओर मुड़कर 25 मीटर सीधे चलता है। चलो ठीक है, पहले तो इसको चला दिया, 75 मीटर चल दिया, 75 मीटर, पचहत्तर मीटर चलने के बाद वह बाई और मुड़कर 25 मीटर सीधे चलता है। अपना इसका बाया देखो, बाया मीन्स लेफ्ट, या ये आ गया बाया, ये आ गया, ये क्या कहाँ चलता है? 25 मीटर। क्या बच्चे? 25, ये 25 है सर, 25 मीटर सीधे चलता है। पुनः वह बाई और मुड़कर 40 मीटर सीधे चलता है। अब इसका बाया कौन सा हुआ? ये वाला तो हुआ लेफ्ट, और 40 मीटर चल दिया, ठीक है भाई, 40 मीटर चल दिया तो ठीक है, 40 मीटर सीधे चलता है। अंत में वह फिर बाई और मुड़कर 25 मीटर चलता है। अंत में वह फिर बाई और मुड़कर, इसका बाया कौन सा हुआ? नीचे वाला तो हुआ। अब कितना चलता है? 25 मीटर चलता है। चला दिया भाई, 25 मीटर चला दिया, ठीक है, 25 मीटर चलता है। वह प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूरी पर है? वह प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूरी पर है? ठीक है, चलो देखते हैं। ये इसका प्रारंभिक बिंदु था, ये इसका प्रारंभिक बिंदु यहाँ था, इतना ये 40 होगी इसकी जो ये डिस्टेंस है और ये जो डिस्टेंस है सेम होगी, 40 ये होगी, 75 टोटल चला था, 75 माइनस फोर्टी करेंगे क्या बच्चे, 75 माइनस फोर्टी करेंगे तो 35 आ गया अपना, 35, तो 35 मीटर डिस्टेंस तो दूर है बस अपने प्रारंभिक बिंदु से, 35 मीटर तो दूर है, तो D is your right answer. चलते हैं, रसिक 20 मीटर उत्तर की ओर चलता है, इसको उत्तर की ओर चला दिया रसिक को, रसिक यहाँ पे खड़ा था और इसको 20 मीटर उत्तर की ओर चला दिया, ठीक है बच्चे। उसके बाद वह दाई ओर मुड़कर 30 मीटर चलता है, ये दाई घुमा दिया अपने, 30 मीटर चल दिया, 30 मीटर चलता है। वह फिर दाई ओर मुड़ता है और 35 मीटर चलता है, फिर इसको दाई तरफ घुमा देते हैं और 35 मीटर चलता है, 35 मीटर चला दिया भाई इसको, 35 मीटर चलता है। अंत में वह दोबारा बाई ओर मुड़ता है और 15 मीटर चलता है। अंत में फिर वो इसका, इसका बाया देखो कौन सा है, अपनी यहाँ चलती है और इसका बाया कौन सा हुआ, ये वाला तो हुआ, ये जो बाई ओर चल मुड़ता है। हम्म, हम्म। कितने मीटर चलता है? 15 मीटर चलता है। जो बोल रहे सर वो लिखते चलो बस और चलाते चलो। अब वह किस दिशा में है और अपने प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है? चलो बच्चे अब ये करते क्वेश्चन, कि, किस दिशा में है और अपने प्रारंभिक बिंदु से किस दिशा में है। चलो ठीक है, ये डायरेक्शन कितनी है, ये डिस्टेंस कितना है, 30 मीटर, 30 मीटर तो है ये डिस्टेंस।
तीस मीटर ये डिस्टेंस हो गया, बीस ये बचा था, पंद्रह ये हो गया बच्चे, तीस पंद्रह पैंतालीस मीटर। देखो बच्चे अपने कहीं सही गलत तो नहीं चला दिया इसे, दोबारा चलाते देखो बच्चे अगर सही से चलाएगा अपने। रसिक 20 मीटर उत्तर की ओर चलता है, उसके बाद वह दाई ओर मुड़कर 30 मीटर चलता है। रसिक 20 मीटर उत-, अपने उत्तर की तरफ चला, उसके बाद वह दाई ओर मुड़कर 30 मीटर चलता है, दाई ओर घुमा दिया बच्चे और 30 मीटर चल दिया, ठीक है। फिर वह दाई ओर मुड़ता है और 35 मीटर चलता है, दाया इसका दाया यही तो है, ऐसे नीचे 35 मीटर चलता है, 35 मीटर चलता है, 35 मीटर चलता है, 35 मीटर चलता है। आगे देखो फिर कहाँ घुमाना इसको, फिर वह बाई ओर मुड़ता है और 15 मीटर चलता है, बाया और इसकी बाई होगी इसे 15 मीटर चल दिया है, ठीक है, बाई और। अंत में वह दोबारा बाई ओर मुड़ता है और 15 मीटर चलता है। अंत में वो देखो, अंत में वह दोबारा बाई ओर मुड़ता है और 15 मीटर चलता है, ये इसका 15 मीटर हो गया बच्चे, ठीक है। वह अब किस दिशा में है और अपने प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है, ठीक है, देखते बच्चे, ये 30 हो गया, यहाँ से उसने स्टार्ट किया था, प्रारंभिक बिंदु इनिशिएट पॉइंट इसका ये हो गया। ये टोटल डिस्टेंस कितना हो गया 15 मीटर, तो ये भी कितना होगा, ये भी तो 15 मीटर हो जाएगा, समझ में आ रहा बच्चे। ये नीचे वाला 15 है तो ये भी तो 15 होएगा, तो ये 15 हो गया। 30 और 15 कितना हो गया 45। प्रारंभिक बिंदु से कौन सा हो गया, प्रारंभिक बिंदु से उसकी डायरेक्शन देखो बच्चे, यही तो है, इस तरफ इसका डायरेक्शन कौन सी होगी, ईस्ट तो होगी, ईस्ट मीन्स पूर्व तो होगी, 45 मीटर पूर्व, समझ में आ गया बच्चे, 45 मीटर पूर्व। नेक्स्ट चलते हैं, ठीक है। आज तक के लिए बच्चे इतना ही काफी है। आप जाकर अब क्या करना आपको कि कैलेंडर के टॉपिक जो मतलब कि सॉरी क्या जो आज मैंने बताया है आपको दिशा और निर्देश के जो टॉपिक है, डायरेक्शन वाले, दूरी वाले जो टॉपिक है, डिस्टेंस और डायरेक्शन वाले, इसको बस 10-15 मिनट इसको आपको क्या करना है, इसको रिवाइज करना है एक बार घर पे जाके। जो भी डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में डाउट बताना। कल हम फिर एक आपको इसी क्लास को लेकर आएंगे और अच्छे अच्छे क्वेश्चन लेके आऊंगा मैं कल आपके लिए। और जो भी डाउट रहता है आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। Thank you.